Hello friends, welcome to my channel Learning With Veenal Sharma. आज मैं आप सभी के साथ क्लास UKG की हिंदी की वर्कशीट शेयर करती हूँ। Let's start the worksheet. Question number first, खाली स्थान भरो। यहाँ पे व्यंजन दिए हुए हैं का से ज्ञा तक, तो बच्चा यहाँ पे का से ज्ञा तक खाली स्थान भरेगा, लाइक क, ख, ग, घ, ण, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ, ण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, सा, सा, हा, छ, त्र, ज्ञ। ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, सही क्रम में लिखो। यहाँ पे कुछ व्यंजन भी हैं, कुछ स्वर हैं, उनको उनके सही क्रम में लगाना है। सही क्रम मीन्स जैसे ए ओ ए लिखा हुआ है, सही क्रम क्या होता है? ए आई ओ, तो पहले क्या आएगा? ए आई ओ। नेक्स्ट है ब प फ, तो क्या होता है? प फ ब, तो यहाँ बच्चा क्या लिखेगा? प फ ब। इसी तरीके से बच्चा क्वेश्चन नंबर सेकंड करेगा। इन वर्ण और व्यंजन, स्वर और व्यंजन को वो सही क्रम में लगाएगा, जो उनका राइट एक्चुअल सही क्रम होता है। ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेकंड है हमारा, चित्र देखकर खाली स्थान भरिए। चित्र देखकर देखिए खाली स्थान भरना है। पहला अक्षर लिखा हुआ है, दूसरे बाकी के दो अक्षर बच्चे को लिखने हैं। चित्र किसका है? ये बादल का। क्या हो रहा है? पानी बरस रहा है, तो यहाँ पे क्या आएगा? ब र स, तीन अक्षर के ये शब्द है। ठीक है। ऐसी नेक्स्ट क्या है? सड़क, सड़क। नेक्स्ट किसकी चित्र, किसका चित्र है ये? कलश का, तो क्या आएगा? क ल श। ऐसे ये क्या है? बटन, बटन। ये क्या है? मटर, मटर। ये क्या है? नयन, नयन। इसी तरीके से बच्चा ये वाली क्वेश्चन को कर देगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, शब्द बनाओ। यहाँ पे मैंने चार अक्षर के शब्द दिए हुए हैं जो कि बच्चे को जोड़ के एक नया शब्द बनाना है। ठीक है, जैसे ह र क त, क्या बना? हरकत, ह र क त। ठीक है, ऐसे ही इन सबको जोड़ के बच्चा एक शब्द बनाएगा। पहले पढ़ेगा, फिर उनको एक साथ बोलेगा, फिर उनको यहाँ पे लिखेगा। ठीक है, सेकंड है नफरत, नफरत। ऐसी ब र ग द बरगद, न ट ख ट नटखट, श र ब त शरबत, द म क ल दमकल। पहले बच्चा एक एक शब्द पढ़े, एक एक शब्द वर्ण पढ़ेगा, फिर उनको एक साथ बोलेगा, फिर नया शब्द यहाँ पे लिखेगा। I hope आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, मिलान करो। मिलान करो मीन्स यहाँ पे चित्र बने हुए हैं और बीच में उनका नेम लिखा हुआ है, उनका नाम लिखा हुआ है। जैसे ये क्या है, ये है, इसको हम घर भी बोल सकते हैं, इसको हम भवन भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो घर तो इसमें है नहीं, अब बच्चा ऑप्शन के अकॉर्डिंग फाइंड आउट करेगा। तो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, भवन, तो इसको किससे मैच कर देगा बच्चा, भवन से। इधर क्या है, ये किसका चित्र है, जग का, तो बच्चा जग से मैच कर देगा। ये नेक्स्ट है दस, किस कौन सा नंबर है ये, दस, तो बच्चा इसको किससे मैच कर देगा, दस से मैच कर देगा। नेक्स्ट है ये किसका पेड़ है, बरगद, तो बरगद से ये मैच कर देगा, ठीक है। नेक्स्ट है कलश, कलश को कलश से मैच कर देगा। नेक्स्ट है खबर, देखो ये न्यूज़पेपर है, तो न्यूज़पेपर में क्या आती है, अब यहाँ पे चार अक्षर का भी शब्द बन सकता है, अख वार, ठीक है, अखबार। पर अखबार में हमने तीन अक्षर के और दो अक्षर के दिए हैं अभी मैंने, तो तीन अक्षर का क्या बनेगा, अखबार में क्या आती है, खबर, खबर आती है, तो हम इसको किससे मैच करेंगे, खबर से मैच करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है कप, है ना, कापा कप, इसको कप से मैच कर देंगे। ये बादल हैं, क्या हो रहा है, पानी बरस रहा है, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, बरस। अब करना क्या है, मैं हमेशा अपनी वर्कशीट में बताती हूँ, बच्चे को डायरेक्ट आप मैच करने के लिए नहीं बोलिए, पहले उनसे एक एक पिक्चर रीड करवाइए, क्या उनको क्या कि इन कौन कौन सी ये पिक्चर है, इनका क्या नाम है, फिर जो उनको ऑप्शंस दिए गए हैं मैच करने के लिए उनको रीड करने के लिए बोले। जब ये सारा वो रीड कर लेंगे, उनको एक एक पिक्चर का नेम पता लग जाएगा, फिर उनको मैच करने के लिए आप कहिए। ओके, I hope आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। अब हम चलते हैं अपने next question, question number six. Question number six है नया नए शब्द बनाइए। नए शब्द बनाइए, यहाँ पे मैंने आ की मात्रा और ऊ की मात्रा दी हुई है अभी, ठीक है। आ की मात्रा और ऊ से ऊ की मात्रा से रिलेटेड शब्द बनाने हैं। बनाने कैसे हैं, देखिए बीच में एक मैंने शब्द दिया हुआ है और एक इधर शब्द दिया हुआ है। इस शब्द में ये शब्द जो जोड़ते हुए नया शब्द बनाना है, जैसे ता ला, तो यहाँ क्या लिख देगा बच्चा, ताला। ऐसे ही काला, यहाँ आ जाएगा काला। पाला पाला, जाला जाला। तो इस तरीके से आ की मात्रा के शब्द की उसकी प्रैक्टिस होगी होएगी।
नेक्स्ट है ल। अब इसमें हमने किसकी मात्रा का यूज किया है? ऊ की मात्रा का, बड़े ऊ की मात्रा का। तो फा में बड़े ऊ की मात्रा बनाई तो क्या ध्वनि आई? फू, फू लु, फूल। तो यहाँ क्या लिख देगा बच्चा? फूल। धूल, धूल। शूल, शूल। झूल, झूल। तो इस तरीके से बच्चों की हम UKG में मात्राएं, मात्राओं की प्रैक्टिस कराते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन है विपरीत शब्द लिखो। विपरीत शब्द होते हैं, जैसे हम इंग्लिश में अपोजिट्स करवाते हैं, ऐसे ही हिंदी में विपरीत शब्द होते हैं। जैसे आज फर्स्ट क्या है? आज। तो आज का विपरीत क्या होगा? कल, है ना। गर्म का क्या होगा? ठंडा, है ना। सुबह का क्या होगा? शाम। रात, दिन। सफेद, सफेद का क्या होगा विपरीत शब्द? काला। साफ का क्या होगा? गंदा। ठीक है, I hope आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। क्वेश्चन नंबर एट है समान लय वाले शब्द छांट कर लिखिए। समान लय वाले शब्द ऐसे शब्द होते हैं जिनमें जो आखिर में ध्वनि आती है वो समान होती है। जैसे कमला, कमला, गमला। तो इसमें जो आखिर में ध्वनि आ रही है वो क्या है? समान है, ला और ला, कमला, गमला। इसी तरीके से करना है। अब पहले बच्चे को आप ये सारे शब्द पढ़ा दीजिए, कौन कौन से, जैसे भगत, भगत, मगर, मगर, नहर, नहर, साथ, साथ, पहल, पहल, मन, मन, गमला, गमला, आम, आम। ठीक है, अब बच्चे ने यहाँ पढ़ लिया। अब वो one by one option read करेगा कि किस किस के समान शब्द करने हैं। कमला, कमला, अब उसने यहाँ पहले ही पढ़ लिया गमला, तो वो यहाँ क्या लिख देगा? गमला। ऐसे अगर, मगर, तन, तन, मन, तन, मन, अगर, मगर, जगत, भगत, राम, आम, चहल, पहल, शहर, नहर, हाथ, साथ। ओके, I hope आपको समझ में आया होगा कि हमें बच्चों को समान लय वाले शब्द कैसे कराने हैं। ठीक है, तो ये थी आज की मेरी Worksheet Class UKG के लिए, जिसमें हमने सबसे पहला क्वेश्चन था खाली स्थान भरो, सेकंड था सही क्रम में लिखो, चित्र देखकर खाली स्थान भरो, शब्द बनाओ, मिलान करो। एंड क्वेश्चन नंबर सिक्स था, नए शब्द बनाओ और विपरीत शब्द लिखो और समान लय वाले शब्द छांट कर लिखो। I hope आपको मेरी वर्कशीट अच्छी लगी होगी। अगर अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, bye bye.